दोस्तों, जैसा कि आपने पिछली कहानी में देखा, अजीत सिंह की मौत हो जाती है, जिसके कारण जनता मुलायम सिंह से सवाल जवाब करती है। अगला दृश्य दिखाया जाता है, जहां पर मुलायम सिंह, vkb naiyar और अन्य कई सारे नेता बैठे होते हैं और वो उन सभी से कहते हैं कि हमें अजीत सिंह के कातिल को पकड़ना होगा। यदि अजीत सिंह का कातिल नहीं पकड़ा गया तो हमारी जनता को हम पर यकीन नहीं होगा। अजीत सिंह हमारी पार्टी के एक बहुत ही काबिल नेता थे। अजीत सिंह के कातिल को ढूंढना हमारे लिए बहुत जरूरी हो गया है। इसके लिए मुलायम सिंह उत्तर प्रदेश के सबसे बेहतरीन पुलिस वालों की तलाश के लिए डीजीपी और एसपी को कह देते हैं कि पूरे उत्तर प्रदेश में जितनी भी एसपी पुलिस ऑफिसर है, उन सभी को इस केस के बारे में बताया जाए और जो भी इस केस को हल करने के काबिल है उसे ही ये केस हल करवाया जाए। मुलायम सिंह कहते हैं कि अजीत सिंह का कातिल जिंदा या मुर्दा जैसा भी हो, मुझे वो चाहिए। हमारे लिए उस कातिल को कानून के खिलाफ करना बहुत जरूरी है। आज तो उसने अजीत सिंह पर वार किया है, कल को वो किसी भी नेता पर, किसी भी ऑफिसर पर हमला कर सकता है या फिर किसी आम जनता को भी हानि पहुंचा सकता है। तभी सामने बैठे डीजीपी कहते हैं कि सर, मेरी नजर में एक काबिल ऑफिसर है जो इस केस की तह तक पहुंच सकता है। तब मुलायम सिंह जवाब देते हैं कि कौन है वो काबिल ऑफिसर? डीजीपी बताते हैं कि उसका नाम नवनीत सिंह सकेरा है। हाल फिलहाल में उसकी पोस्टिंग मुजफ्फरनगर में हुई है। वो मुजफ्फरनगर में सभी के सभी गुंडों को पछाड़ चुका है और वहां का सारा क्राइम लगभग खत्म कर चुका है। ये बात सुनकर मुलायम सिंह कहते हैं तो देर किस बात की है, आप उसे फोन कीजिए और जल्द से जल्द उसे लखनऊ बुलाइए और लखनऊ का सारा क्राइम खत्म करवाइए। आप उन्हें जल्द से जल्द यहां बुलाइए। फिर डीजीपी कहते हैं सर, मैं आज ही उन्हें कॉल करके बुलाता हूं। मुजफ्फरनगर का दृश्य दिखाया जाता है जहां नवनीत सिंह अपनी ड्यूटी कर रहा होता है। वो अपनी कुर्सी पर बैठा एक फाइल पढ़ रहा होता है कि तभी उसके पास एक फोन आता है। उन्हें फोन किया जाता है डीजीपी vkb naiyar द्वारा और फोन पर हेलो बोलते ही सामने से नवनीत बोलता है, हाँ जी, आप कौन, डीजीपी बात कर रहे हैं? तो डीजीपी कहते हैं कि हाँ, मैं डीजीपी नायर बोल रहा हूँ। तब नवनीत सिंह अपनी कुर्सी पर खड़ा होकर उन्हें सलाम करता है और कहता है कि सर, मुझे मुझे कैसे याद किया? तो डीजीपी नायर कहते हैं कि नवनीत, तुम्हारे यहाँ लखनऊ में हमें बहुत ज़रूरत है। लखनऊ में क्राइम बहुत बढ़ चुका है, तुम्हें इस क्राइम को खत्म करने के लिए लखनऊ आना होगा। नवनीत कहता है कि सर, मैं क्राइम खत्म करने के लिए वहां तो आ जाऊंगा, लेकिन मेरे साथ मेरी टीम भी आएगी। तब डीजीपी कहते हैं हमें कोई दिक्कत नहीं है, तुम अपनी टीम को भी अपने साथ ले आओ, बस तुम आ जाओ और यहाँ लखनऊ के क्राइम को खत्म कर दो। तब नवनीत कहता है कि सर, आप घबराइए नहीं, मैं जल्द से जल्द लखनऊ आता हूं। अगला दृश्य दिखाया जाता है जब नवनीत सिंह लखनऊ पहुंच चुके हैं। लखनऊ पहुंचने के बाद नवनीत सिंह सबसे पहले तो वहां के हवालदार राम को कहते हैं कि ram, हमें यहाँ की टॉप टेन गुंडों की लिस्ट चाहिए। राम कहता है कि यहाँ पर गुंडों की ऐसी लिस्ट नहीं बनाई जाती। तब नवनीत सिंह कहता है कि क्या यहाँ पर गुंडों की कोई लिस्ट नहीं बनाई जाती? राम कहता है, नहीं साहब, यहाँ पर तो ऐसा कुछ नहीं होता। तब नवनीत सिंह कहता है कि जो भी हो, पहले होता नहीं होगा, लेकिन अब होगा। अब सबसे पहले यहाँ पर टॉप टेन गुंडों की लिस्ट बनाइए। तो राम कहता है, ठीक है सर, अगले मैं आप तक पहुंचा दूंगा अगले दिन तक। फिर अगले दिन का दृश्य दिखाया जाता है जब नवनीत सिंह पुलिस स्टेशन में आता है। नवनीत सिंह को आते ही अपनी कुर्सी पर बैठता है कि तभी राम उसके पास आता है और नवनीत को लिस्ट दे देता है। और वो लिस्ट देखकर नवनीत सिंह काफी हैरान हो जाता है कि लिस्ट में सबसे पहला नाम रमेश कालिया का होता है। तब नवनीत सिंह राम से पूछता है, राम ये रमेश कालिया कौन है? तब राम जवाब देता है, साहब यहाँ का एक छोटा मोटा गुंडा हुआ करता था, लेकिन अब ये बहुत बड़ा गुंडा बन चुका है। इसने सरेआम एक जौहरी को मारा और सुनने में आया है कि रोड पर भी इसने सरेआम एक आदमी को मारा था। नवनीत सिंह कहता है कि जिस आदमी को मारा था उसके परिवार ने या जौहरी के परिवार ने इसके खिलाफ कोई एफआईआर नहीं करवाई? तो राम कहता है, नहीं साहब, किसी ने इसके खिलाफ गवाही ही नहीं दी। इसने सारी जनता को डरा दिया है कि अगर इसके खिलाफ किसी ने गवाही दी तो उसे मार डालेगा। नवनीत सिंह के फिर हाथ में लिस्ट होती है और लिस्ट में टॉप नंबर पर रमेश कालिया का नाम होता है, जिसे देखकर नवनीत सिंह पेंसिल से रमेश कालिया के नाम पर सर्कल मारता है और कुछ सोचता है। दोस्तों, क्या लगता है आपको आगे अब क्या होने वाला है? तो दोस्तों, ये थी अब तक की प्रोबेबल कहानी Balwaan2 की। तो आप हमें बताइए आप Balwaan2 के लिए कितने एक्साइटेड हैं। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और फिल्मी दुनिया से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जिसका नाम है Bollygrad Studios.